सभी किसान भाइयों को नमस्कार, राम राम। मैं हूं Pushpendra Singh Choudhary और आप देख रहे हैं Indian Agritech guruji चैनल। तो दोस्तों आज हमारी वीडियो में बात करने वाले हैं कि हमारे किसान भाइयों के ट्यूबवेल में पानी की कमी आ जाती है तो उस पानी की बढ़ाया जाए, तो उस विषय पर दोस्तों बात करेंगे। ज़्यादा बड़ी मैं वीडियो बनाने वाला नहीं हूँ, आपको जो है दो फंडा आपको बताऊँगा फाइनली, और वो आप फॉलो करोगे तो शायद आपका जो है पानी हंड्रेड परसेंट बढ़ जाएगा। तो मैं आपसे एक ज़रूर निवेदन करूँगा कि आप जो है वीडियो को लास्ट तक देखिए, जो मैं रामबाण बताऊंगा वो लास्ट में ही आपको जो है वीडियो में बताऊंगा। आपका उससे सौ परसेंट आपकी जो है ट्यूबवेल के पानी में वृद्धि होगी दोस्तों। तो दोस्तों आप इस वीडियो को शेयर भी कीजिए जिससे कि मेरे किसान भाइयों की मदद हो जाए। मैं आपसे ये नहीं कहूँगा मेरा सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, लेकिन इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए जिससे कि मेरे किसान भाइयों की मदद हो जाए। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि हमारे जो ट्यूबवेल होते हैं उनमें मुख्य कमी एक तो होती है कि वर्षा ना होने की वजह से हमारा जो है जल स्तर कम होता जा रहा है, और जल स्तर कम होता जा रहा है तो इस वजह से हमारे जो है ट्यूबवेल पानी छोड़ जाते हैं। उसका तो कोई उपाय नहीं है, ठीक है, उसके लिए तो आपको दूसरा बोरवेल जो है ट्यूबवेल कटवाना पड़ेगा, ठीक है, उसका कोई उपाय नहीं है। एक स्थिति ऐसी पैदा होती है कि हमारा जो है ट्यूबवेल काफ़ी टाइम से बंद पड़ा था और बंद पड़े रहने की वजह से हमारा जो है ट्यूबवेल अब पानी नहीं दे रहा है, लेकिन पहले पानी दे रहा था काफ़ी अच्छा, लेकिन अभी पानी नहीं दे रहा है। तो उस स्थिति में क्या होता है कि हमारा जब ट्यूबवेल बंद पड़ा रहता है तो वो काफ़ी टाइम से बंद होता है, तो वो क्या होता है बारिश बारिश का पानी जाने के कारण बारिश का पानी चला जाता है, रेत मिट्टी चली जाती है, तो उस वो क्या होता है भर जाता है। तो आपको जब वो भर जाता है तो आपको क्या करना है, यदि आपकी मोटर पानी नहीं दे रही है, ट्यूबवेल पानी नहीं दे रही है, तो आप वो जो आपकी मोटर है उसको ऊपर नीचे आप करके एक बार देखिए। आप जब ऊपर नीचे करके देखेंगे, यदि नीचे वो मोटर आपकी चली जाती है तो ये मानना कि आपका जो है बोर जो है भरा हुआ नहीं है, और यदि नहीं जाती है तो ये समझना कि आपका बोर भरा हुआ है। तो आप जब यदि आपका बोर भरा हुआ है तो उस स्थिति में आपको क्या करना है, आपको जो है कंप्रेसर लगवाना है, कंप्रेसर से उस बोर को जो है आपको साफ करवाना है, जिससे कि आपकी जो स्रोत हैं, पानी की जो आवक वाले स्रोत हैं वो खुल जाएं, और जब पानी के स्रोत खुल जाएंगे तो आपकी जो है ट्यूबवेल पानी देने लग जाएगी। अब वो एक तो होता है हमारा कंप्रेसर लगवा के सफाई करवाना, एक होता है मशीन के द्वारा बोगी लगवा के और जो है अपने बोर को साफ करना। तो उससे आपका जो है पानी जो है बिल्कुल पानी नहीं दे रही थी या पानी कम दे रही थी, उससे भी आपका जो है पानी बढ़ जाएगा। एक स्थिति ऐसी पैदा होती है मेरे किसान भाइयों की, आपका जो है ट्यूबवेल चल रहा था, लेकिन चलते चलते और हमारा जो ट्यूबवेल पानी कम देने लग जाता है, या तो पानी कम देने लग जाता है या फिर पानी तोड़ने लग जाता है। ठीक है, आपको जैसे पानी कम दिया फिर ठीक है तोड़ने लग गया, मान के चलो आपने ट्यूबवेल चलाई और पंद्रह बीस मिनट आपको जो है ट्यूबवेल चलाई आपने, पंद्रह बीस मिनट ट्यूबवेल चलाने के बाद पानी की मात्रा कम हो जाती है, या फिर जो है ट्यूबवेल ऐसे झटका से देके और जो है पानी छोड़ जाती है। ठीक है, तो उस स्थिति में क्या करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। ये एक रामबाण है और इसका कोई उपाय नहीं है। या तो आपको दूसरा बड़ा ट्यूबवेल कटवाना पड़ेगा, बहुत सारे पैसे लगाने पड़ेंगे, या एक मैं आपको जो है रामबाण बता रहा हूँ उससे आप जो है हंड्रेड परसेंट सक्सेस हो जाएंगे, क्योंकि मैंने भी जो है एक किसान भाई का सक्सेस किया है। मैंने एक का ही नहीं कई सारों का किया है और मैं उन किसान भाइयों की भी जो है मेरे चैनल पर वीडियो डालूंगा, उनका रिव्यू करूंगा किस तरीके से जो है ये मैंने किया है। तो उस सारी डिटेल आपको उस वीडियो में आपको मिल जाएगी। हमारे किसान भाई से भी बातचीत करेंगे कैसे वो ट्यूबवेल उनका जो है वो एक स्थिति ऐसी हुई थी कि उनके ट्यूबवेल में कि वो पानी छोड़ गया था, दस मिनट चलता पानी छोड़ जाता, फिर एक घंटे रेस्ट देना पड़ता, फिर छोड़ जाता, तो ऐसी स्थिति पैदा हो गई। तो हम लोगों ने क्या किया कि एक उसके साइड में दस या पचास मीटर या सौ मीटर जो साइड में एक हमने दूसरा छः इंची पाँच इंची सिंगल फेस वाला, याद रखना जो ये रामबाण है, ठीक है, हर कोई नहीं बताएगा और ना ही आपके दिमाग में आया होगा। तो आपको क्या करना है कि एक छः जो है छः इंची या पाँच इंची जिसमें सिंगल फेस वाली जो है मोटर चली जाए अंदर, तो वो आपको ये एक ट्यूबवेल और कटवाना है छः इंची का या पाँच इंची का, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा आपका पचास हज़ार चालीस हज़ार साठ हज़ार खर्चा होगा। आपको कटवा के आपका जो है ट्यूबवेल आपको उसमें मोटर डाल देनी है, एक इंच सॉरी दो इंची या तीन इंची वाली आपको उसमें मोटर आपको डाल देनी है। अभी वो पानी जो नली निकल के आएगी आपकी जो छः इंची वाले जो बोर ट्यूबवेल है उसमें से जो नली निकल के आएगी उस नली को आपको मेरे किसान भाइयों क्या करना है, उसको जो आठ इंची वाला जो आपका बड़ा ट्यूबवेल है उसमें आपको डाल देना है। अब उसको आप उसमें डालेंगे, आप दोनों बोरों जो आपके दोनों ट्यूबवेलों को चलाइए, ठीक है। आप दोनों ट्यूबवेलों को चलाओगे तो आप, मैं इस चीज़ की गारंटी देता हूं कि आप उसके बाद देखिएगा सौ परसेंट मैं मेरे किसान भाई से भी बातचीत करके आपको बताऊंगा, डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दे दूंगा। मैं आपसे वादा करता हूं कि आप यदि इस काम को करते हो, आप दूसरा जो है छः इंची चार इंची पाँच इंची सिंगल फेस वाला जो है ट्यूबवेल कटवा के और जो है आठ इंची वाले ट्यूबवेल में उसकी नली को डाल देते हो, उस ट्यूबवेल में पानी की कमी नहीं आएगी, न ही आपका जो है पानी जो है मोटर तोड़ेगी और आपका जो पानी और भी बढ़ जाएगा।
तो दोस्तों ये मैं आपको बताने वाला था, ये मेरा रामबाण था। आपको क्या करना है, बस ओनली एक दूसरा और छः इंची का पाँच इंची का सिंगल फेस वाला बोर कटवाना है, ठीक है। चालीस पचास हज़ार रुपये में आपका काम हो जाएगा, नहीं तो आपको ढाई तीन लाख लगाने पड़ेंगे। मैंने एक बहुत अच्छा तरीका बताया है, यदि आपको अच्छा लगे तो अच्छी बात है और बुरी लगे तो वो आपकी मर्जी। तो मैं आपको जो है यही बताने वाला था। मेरी वीडियो यहीं तक थी और मैं इसका एक जो है मेरे किसान भाई से बातचीत करके और इसका एक लाइव डेमो भी आपको बताऊंगा। किसान भाइयों आज के लिए इतना ही। यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारी वीडियो को दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जय हिंद दोस्तों, जय भारत, जय जवान, जय किसान।